नमस्कार, मैं हूं श्वेता झा और आप देख रहे हैं आज तक। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, आज Maharastra और Haryana के विधानसभा चुनावों का ऐलान हो सकता है। उम्मीद जताई जा रही है कि दोपहर 12 बजे होने वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस में चुनाव आयोग तारीखों की घोषणा कर सकता है। तो दोपहर 12 बजे चुनाव आयोग प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगा, जिसमें बहुत संभव है कि Maharastra और Haryana में जो होने वाले विधानसभा चुनाव है उनकी तारीखों को लेकर ऐलान किया जाए। संजय सिन्हा हमारे संवाददाता हमारे साथ जुड़ गए हैं। संजय, क्या जानकारी?
अब हो सकता है वैसे पर्दा उठ गया है क्योंकि चुनाव आयोग की तरफ से ये दावतनामा आ गया है कि 12 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी और 12 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी तो ये बिल्कुल साफ है कि Haryana और महाराष्ट्र के विधानसभा चुनाव का ऐलान ही होगा। और ऐसे में मुझे उम्मीद है 15 से 20 तारीख के बीच वहां मतदान होगा दोनों जगहों पे। और महाराष्ट्र के लिए उम्मीद की जा रही है, जैसा कि ऐसे संकेत मिल रहे हैं कि हो सकता है कि दो चरणों में चुनाव हो और Haryana में एक चरण में ही चुनाव होगा। हो सकता है कि सुरक्षा के लिहाज से जो नक्सली इलाके हैं वहां पर एक चरण में हो और गैर नक्सली इलाकों में महाराष्ट्र में एक चरण में चुनाव हो। दिवाली से पहले नतीजे आ जाएंगे। और जहां तक रही झारखंड की बात, तो चूंकि चुनाव आयोग की ऐसी परंपरा रही है कि विधानसभा चुनाव के ऐलान से पहले चुनाव आयोग उस संबंधित राज्य का दौरा करता है, तो झारखंड में अभी तक ना तो चुनाव आयोग खुद गया ना उनके कोई नुमाइंदे गए हैं। तो ऐसे में उम्मीद की जा रही है कि झारखंड का इलेक्शन बाद में होगा, लेकिन महाराष्ट्र और Haryana के चुनावों के कार्यक्रम का ऐलान तो आज 12 बजे हो जाएगा और उम्मीद करता हूं कि 12:20 से 12:30 के बीच में तारीखें घोषित हो जाएंगी।
बिल्कुल, तो जिस तरह से हमारे संवाददाता संजय शर्मा हमें बता रहे थे कि चुनाव आयोग 12 बजे जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाला है उसमें तारीखों का ऐलान हो जाएगा। बहुत संभव Maharastra में दो चरणों में चुनाव वहां पर हो और Haryana में एक चरण में ही चुनाव हो जाए, लेकिन ये देखना होगा कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या बातें सामने आती हैं। झारखंड में भी चुनाव होने वाले हैं आने वाले समय में, लेकिन उसको लेकर अभी फिलहाल तस्वीर साफ नहीं हुई है। लेकिन 12 बजे जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाली है चुनाव आयोग, उसमें संभावना तो नहीं, लेकिन बहुत संभव ये क्लियर ही है कि तस्वीर साफ हो जाएगी कि तारीख क्या होने वाली है Maharastra में और Haryana में विधानसभा चुनाव की। और आज आपको बता दें कि गठबंधन को लेकर भी, Maharastra में गठबंधन को लेकर बीजेपी और शिवसेना के बीच बातचीत चल रही है, वहां से भी तस्वीरें सामने आएगी तो हम आप तक खबरें पहुंचाएंगे। और अब देखिए नॉन स्टॉप 100।
लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।